केरला इंडिया 2011, भारी सशस्त्र पुलिस अधिकारी एक प्राचीन हिंदू मंदिर के प्रवेश द्वार पर गश्ट करते हैं, भारत के सर्वोच न्यायाले के अधिकारियों के आदेश से श्री पदमनाव स्वामी मंदिर ने 6 रहस्य मई में हराबों को खोलना शुरू कर द से हैं, ताकि वे अंदर गए और उन्होंने कई कक्षों में सब कुछ प्रलेखित किया, एक कक्ष सिर्फ गहने और गहने के लिए था, दूसरा कक्ष गहनों के लिए था, और वे हीरे और मानिक और पन्ना के सेक्सन बोरे थे, सोने से बने सिंभासन थे, एक 300 पाउंड सोने का घूंगर था, और वहां सोने की चेन की एक रसी थी जो 1100 पाउंड की थी, और इस मंदिर में इतना पैसा होने का कारण योगदान और करों के कारण है, यह तब शुरू हुआ जब महराजाओं और शासकों ने निचली जाती व्यवस्था पर कर लगाना शुरू किया, पह उन्होंने एक चौकाने वाली खोच की, जब वह छठे दरवाजे पर आया, जिससे वे चेंबर कहते हैं, वे कोब्रा से सजाए गए थे, यह खोपड़ी और क्रॉसबोन की तरह खत्रे का संकेत है, जो आपको देता है एक संदेश, दर्ज न करें या अपने जोखिम पर प् करने का एक बहुत अच्छा कारण है, क्योंकि कीवदंती के अनुसार यह आपको शापित हो सकता है, हिंदू धर्म में पौरानिक नाग है, यह कहा गया है कि जब वे दरवाजे को सील करते हैं, तो इसे नाग पास मंत्र कहते हैं, यह नाग के मंत्र के माध्यम से एक मंत्र क की तरह है, इसे बंद कर दिया गया था, हर कोई नागू से डरता है और वे हैं यह सोचकर की यह शापित हो सकता है, इसलिए आप जानते हैं कि लोग इसे खोलने की हिम्मत नहीं करते, उन्होंने जो कुछ सुना उसके आधार पर यह कई बदसूरत परिनाम पैदा कर सकता है लोगों को डर है कि अगर वह कक्ष खुला, तो दुनिया खत्म हो जाएगी, इसलिए जब भी आप एक कहानी सुनते हैं कि अरबों डॉलर के दफन खजाने के बारे में कुछ भी करने के बारे में वेवास्तव में मितभाशी होते हैं, तो लोग हमेशा इसे और जानना चाह हम इसे नहीं देख सकते, हम इसे चू नहीं सकते, यह असली रहस्य है क्या आप इसके लिए तैयार होंगे, एक छिपे हुए खजाने को खोजने के लिए एक घातक अभिशाप को जोखिम में डालें, क्या संभावित भाग्या इसके लायक होगा या कुछ खजाने हैं जो ख वीडियो को पसंद करते हैं तो हमें एक थमजाप दें, अगर आप यहां नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें